अब जो हमें ये पता है कि संसार में जो जो जिस जिस चीज़ की पूजा करते हैं वो ईश्वर नहीं है, तो प्रश्न उठता है कि आखिर ईश्वर है कौन, वो कैसा है? इसके लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि उसके गुण क्या हैं। विभिन्न धर्म ग्रंथों के प्रकाश में जब हम देखते हैं तो ये मिलता है कि ईश्वर के गुण सब में एक समान बयान है। उनमें से पहला है कि वो अनादि और अनंत है, अर्थात उसकी कोई शुरुआत नहीं है। सृष्टि का सृष्टिकर्ता वो है और उसका कोई अंत नहीं है। सृष्टि के विनाश के बाद भी वो रहेगा। नंबर दो, वो अपने आप में पूर्ण है। उसको किसी की मदद की आवश्यकता नहीं है, उसको किसी की साथ की आवश्यकता नहीं है, उसके किसी पार्टनर की आवश्यकता नहीं है। वो अकेले ही इस ब्रह्मांड को चलाने वाला है। उसने अकेले ने ही इस ब्रह्मांड की सृष्टि की है और उस अकेले ने ही इस ब्रह्मांड को सुचारू ढंग से, सिस्टम से चलाया हुआ है। और एक दिन इस ब्रह्मांड का विनाश भी वही करेगा और हम सबको उसी के पास ही लौट कर जाना है और अपने कर्मों का हिसाब देना है। नंबर तीन, उसके कोई माता पिता या संतान नहीं है। वो जब संपूर्ण सृष्टि का सृष्टि करता है तो उसके माता पिता कैसे हो सकते हैं? और उसकी संतान भी इस कारण नहीं हो सकते क्योंकि जब उसने संपूर्ण सृष्टि की रचना की तो क्या किसी की रचना करने के लिए उसे जानवरों की तरह उसको जनना पड़ेगा? जानवरों की तरह जनना ये तुच्छ काम है जो कि ईश्वर को शोभा नहीं देता। आगे वो अनूठा है, वो अनोखा है, उसकी कल्पना नहीं की जा सकती। वो अपने सृष्टि की तरह नहीं है। हम अगर उसकी कल्पना करने की कोशिश करते हैं और उसको मूर्ति और तस्वीर में ढालने की कोशिश करते हैं तो ये गलत है। वो जब अपनी सृष्टि की तरह नहीं है तो वो उसकी कल्पना करना असंभव है। हमारी कल्पना जो है सृष्टि की चीज़ों पर ही सीमित रह जाती है। जैसे हमारे पास एक सर है तो ईश्वर के चार सर या पांच सर, हमारे पास दो हाथ है तो ईश्वर के चार हाथ या आठ हाथ, हमारे पास दो आंखें हैं तो ईश्वर की तीन आंखें। यानी हमारी दृष्टि, हमारी कल्पना इस ब्रह्मांड तक ही सीमित होकर रह जाती है। और चूंकि ब्रह्मांड में जो भी चीज़ें हैं ईश्वर उसकी तरह नहीं है, इसलिए उसकी कल्पना करना असंभव है और उसको मूर्ति या तस्वीर में ढालना असंभव है। तो मेरे भाइयों, जिन सब में ये सारे गुण है वो ईश्वर है, जिन सब में ये सारे गुण नहीं वो ईश्वर कदापि भी नहीं है। तो अब हम ये देखें कि हम जिसको ईश्वर मानते हैं क्या उसमें ये गुण है?